Utkarsh Sharma एक भारतीय अभिनेता, जिन्होंने शुरुआत में एक बाल कलाकार के रूप में फिल्म उद्योग में अपनी यात्रा शुरू की। उन्होंने 2001 की ब्लॉकबस्टर गदर एक प्रेम कथा में अपनी पहली फिल्म के साथ उल्लेखनीय छाप छोड़ी। उन्हें 2007 की फिल्म अपने और 2018 की फिल्म जीनियस में अपनी भूमिकाओं के लिए और अधिक पहचान मिली। Hindi cinema उद्योग में गहरी जड़ें जमा चुके परिवार में जन्मे Utkarsh Sharma ने रविवार 22 मई उन्नीस सौ चौरानवे को महाराष्ट्र के जीवंत शहर मुंबई में इस दुनिया में प्रवेश किया। उनके पिता अनिल शर्मा एक प्रसिद्ध अभिनेता हैं, जबकि उनकी मां सुमन शर्मा एक भारतीय फिल्म निर्देशक और निर्माता के रूप में अपना करियर बनाने का दावा करती हैं। अपने प्रसिद्ध माता-पिता के अलावा Utkarsh Sharma का परिवार उनकी बहन कार्विना शर्मा के साथ है, जिन्होंने एक संगीतकार के रूप में अपनी पहचान बनाई है। उसका कोई भाई नहीं है। Utkarsh Sharma की शिक्षा की दुनिया में यात्रा मुंबई के जमुनाबाई नरसी स्कूल से शुरू हुई, जहां उन्होंने अपनी प्रारंभिक स्कूली शिक्षा पूरी की। इसके बाद उन्होंने आगे की शैक्षणिक गतिविधियों के लिए संयुक्त राज्य अमेरिका पर अपना ध्यान केंद्रित किया। Utkarsh Sharma ने अमेरिका के एक विश्वविद्यालय में उच्च शिक्षा प्राप्त की और उत्पादन और निर्देशन में विशेषज्ञता के साथ ललित कला में स्नातक की डिग्री हासिल की। ज्ञान की उनकी खोज यहीं नहीं रुकी, उन्होंने अमेरिका के प्रतिष्ठित Lee Strasberg theatre and film institute में अपनी शैक्षिक यात्रा जारी रखी, जहां उन्होंने मेथड एक्टिंग कौशल को निखारा। गौरतलब है कि अभी तक Utkarsh Sharma की शादी नहीं हुई है और उनके रिलेशनशिप स्टेटस में कोई सार्वजनिक जानकारी उपलब्ध नहीं है। वर्तमान में उनका प्राथमिक ध्यान फिल्म उद्योग में अपने करियर को आगे बढ़ाने पर है। अभिनेता के प्रशंसक उन्हें बहुप्रतीक्षित फिल्म गदर पार्ट दो इंच में अभिनेता सनी देओल के बेटे की भूमिका में दोबारा देखकर रोमांचित हो गए, जो 2023 में रिलीज हुई थी। यह सीक्वल शर्मा के करियर में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है, यह देखते हुए कि उन्होंने बनाया है। 2001 में मूल गदर फिल्म में एक बच्चे के रूप में उनके अभिनय की शुरुआत हुई। दिलचस्प बात यह है कि Utkarsh Sharma की शुरुआती आकांक्षाएं अभिनय के इर्द-गिर्द नहीं घूमती थीं। बचपन में उन्होंने खेल में, विशेषकर एक क्रिकेटर के रूप में अपना करियर बनाने का सपना देखा था। अपने माता-पिता के काफी समझाने के बाद ही उन्होंने अभिनय की दुनिया में कदम रखा।
ऐसा लग रहा था कि भाग्य ने उनके लिए एक अलग रास्ता बना रखा है और एक बार जब उन्होंने नाटकीय मंच पर अपना पहला कदम रखा तो धीरे धीरे उनमें अभिनय की कला के प्रति गहरा प्रेम विकसित हो गया। उस समय से Utkarsh Sharma ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और उन्होंने अपने अभिनय करियर को आगे बढ़ाने के लिए खुद को पूरे दिल से समर्पित कर दिया। सिनेमा की दुनिया में जहां नेति अक्सर महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, Utkarsh Sharma की अनिच्छुक बाल कलाकार से उद्योग में एक प्रमुख व्यक्ति तक की यात्रा कला के प्रति उनके समर्पण और जुनून का प्रमाण है। उनके परिवार के प्रोत्साहन और अभिनय के प्रति उनके नए प्यार की खोज ने उन्हें भारतीय फिल्म परिदृश्य में एक सम्मानित अभिनेता के रूप में उनके वर्तमान कद की ओर प्रेरित किया।